जून का महीना चल रहा है, जिस वजह से गर्मी भी अपने तेवर दिखा रही है। कई जगहों पर पारा 50 पार पहुँच गया है। लगातार बढ़ती इस गर्मी की वजह से लोगों को काफी परेशानी हो रही है। वैसे तो ज्यादातर लोग गर्मी के मौसम में घर से बाहर निकलने से बचते हैं, लेकिन बहुत से लोगों को काम की वजह से बाहर जाना ही पड़ता है। ऐसे में कई बार तबीयत खराब होने की संभावना बढ़ जाती है। इस गर्मी में चलने वाली लू लपट की वजह से पेट खराब होना बेहद आम बात है। अगर आप भी गर्मी से परेशान हैं और आपका पेट भी दिक्कत करने लगा है तो एक दो दिन कुछ हैवी खाना खाने की जगह खिचड़ी बनाकर खाएँ। बहुत से लोगों को खिचड़ी बनाना नहीं आता है, ऐसे में हम आपको इस लेख में खिचड़ी बनाना सिखाएँगे। इसे आप रायते के साथ खा सकते हैं। खिचड़ी बनाने का सामान: एक कप चावल और मूंग दाल मिलाकर, पाँच कप पानी, एक चम्मच हल्दी पाउडर, नमक आवश्यकतानुसार, एक चम्मच जीरा, एक टीस्पून हींग, तीन बड़े चम्मच घी। खिचड़ी बनाने की विधि। खिचड़ी बनाना काफी आसान है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले सबसे पहले मूंग की दाल और चावलों को एक साथ अच्छे से धोकर भिगो दें। इसे तकरीबन 40 मिनट के लिए भिगोकर रखें। जब ये सही से भीग जाए तो एक कुकर में घी गर्म करें। घी जब गर्म हो जाए तो इसमें जीरा, हल्दी और हींग डालें। जब मसाले भुन जाए तो इसमें भिगोकर रखे हुए दाल चावल डाल दें। इसके बाद इसमें नाप कर पानी डालें और सबसे आखिर में नमक डालें। सही से नमक मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन बंद कर दें और पाँच माइनस छह सीटी आने दें। छह सीटी आने के बाद गैस बंद करके कुकर साइड में रख दें और फिर इसकी भाप निकलने दें। भाप निकल जाने के बाद कुकर का ढक्कन खोलें और फिर इसे सजाने के लिए ऊपर से धनिया पत्ती डाल दें। इसे आप रायते के साथ परोस सकते हैं। पेट खराब होने पर रायता भी शरीर के लिए फायदेमंद होता है।